हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? स्टूडेंट्स, मैं आपका दोस्त, host and mentors Santosh Kumar, मैं आपको लेके आ रहा हूं फ्लूइड मैकेनिक्स। फ्लूइड मैकेनिक्स में जितना भी कंपटीशन से क्वेश्चन रिलेटेड है उसको पॉइंट को आउट करने के लिए, पॉइंट को डिस्कस करने के लिए, आपको दिखाने के लिए कि फ्लूइड मैकेनिक्स में कैसे पढ़ना और कैसे पढ़ा जाता है, ताकि आपको कंपटीशन में अधिक से अधिक क्वेश्चन बन सके। स्टूडेंट्स, फ्लूइड मैकेनिक्स तो आप सेमेस्टर में पढ़े ही होंगे, उसको कहीं कहीं नाम हाइड्रोलिक्स रहता है, कहीं कहीं फ्लूइड मैकेनिक्स रहता है। तो फ्लूइड मैकेनिक्स चाहे फ्लूइड मशीनरी या हाइड्रोलिक्स आप डिस्कस किए होंगे, सेमेस्टर में पूरे पढ़े होंगे। कोई थर्ड सेमेस्टर में करता है, कोई फोर्थ सेमेस्टर में करता है, लेकिन करता ही है ओवरऑल, ठीक। तो आप पूरे फ्लूइड मैकेनिक्स का पूरे डिस्कशन किए होंगे, लेकिन आपको मैं कंपटीशन के तरह से कंपटीशन के लिए तैयार करने जा रहा हूं और फ्लूइड मैकेनिक्स का डिस्कशन कराऊंगा। तो स्टूडेंट्स, ये बात आप ध्यान रखिएगा कि जो कंपटीशन में पूछा जाता है आपको पूरे चार नंबर का छह नंबर का तो अभी पूछना नहीं है, अभी आपको एमसीक्यू के लेवल को तैयारी करवाना है। तो एमसीक्यू के लेवल को तैयारी कराने के लिए आपको क्या करना है, ईजिली और स्मूथली फार्मूला को पूरा लर्न करना है, पूरे याद होना चाहिए और जितना भी डिफिनेशन टाइप टर्म है उस सब आपको दिमाग में होना चाहिए, कैसे ओपन होता है और कैसे आपको क्वेश्चन को सोल्व किया जाता है। तो स्टूडेंट्स, इस बात को आपको ध्यान रखना है कि मैं आपको जितना दिन फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ाऊंगा उसमें आपको क्वेश्चन भी डिस्कशन कराऊंगा, आखिर क्वेश्चन कैसे आता है, कहां से आता है। उसमें आपको प्रीवियस ईयर जितना भी कंपटीशन होता है, चाहे जेई हो, चाहे जो भी हो, एई हो, आरआरबी हो, जितने भी तरह के कंपटीशन होता है उस सभी कंपटीशन का क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर कराऊंगा और बाकी एक्स्ट्रा क्वेश्चन तो हम कराते ही रहेंगे, साथ में पॉइंट के साथ डिस्कस करते रहेंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग सिलेबस डिस्कशन करने जा रहे हैं। सिलेबस डिस्कशन सिंपल सा हम ये बताएंगे कि आपको पढ़ना कैसे है और पढ़ाते कैसे हैं और आपको तैयार कैसे करना है। तो सबसे पहले आप देखेंगे फ्लूइड मैकेनिक्स सिलेबस हम लोग देखेंगे तो उसमें पढ़ना क्या है, फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ना है। तो फ्लूइड मैकेनिक्स में स्टूडेंट्स चार पांच चीज बहुत जरूरी होता है। सबसे क्या, क्या पढ़ना है आपको, सबसे पहले फ्लूइड मैकेनिक्स का प्रॉपर्टीज। बोले सर प्रॉपर्टीज होता क्या है, जैसे आप पढ़े होते हैं डेंसिटी पढ़ेंगे, उसी को मास डेंसिटी बोलते हैं, स्पेसिफिक वेट पढ़े होंगे, स्पेसिफिक वॉल्यूम पढ़े होंगे, ये सब क्या है, एक प्रॉपर्टीज है। जैसे आपको विस्कोसिटी पढ़े होंगे, है ना, न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी पढ़े होंगे, काइनामेटिक विस्कोसिटी जिसको डायनामिक विस्कोसिटी, ये सभी टर्म आपको डिस्कस करेंगे हम लोग। तो स्टूडेंट सबसे पहले थोड़ा सा डिफिनेशन ये हो जाए कि मैं फ्लूइड मैकेनिक्स होता क्या है ना। फ्लूइड मैकेनिक्स आप दो टर्म बहुत देखे होंगे ओपन मार्केट में, है ना। मैकेनिक्स तो बहुत देखे होंगे, बहुत सारा मैकेनिक्स होता है। मैकेनिक्स में क्या होता है, ओनली स्टडी होता है, study of force and their effect, and their effects. क्या पढ़ते हैं हम लोग मैकेनिक्स में? आप पढ़ते होंगे किसी भी बॉडी का, किसी भी स्ट्रक्चर का, उसके फोर्स के बारे में और उसके इफेक्ट्स के बारे में। लेकिन यहां आप गौर कीजिएगा, यहां पे एक टर्म है फ्लूइड। फ्लूइड का मतलब होता है, है क्या, कोई भी चीज है जो आपको डिफॉर्म होता है, अपने आप को पोजीशन को चेंज करता है ना, डिफॉर्मेशन भी, डिफॉर्मेशन बॉडी होता है। क्या होता है, बॉडी होता है, है ना, डिफॉर्मेशन बॉडी होता है। डिफॉर्मेशन बॉडी मतलब क्या, जो फ्लो करे, है ना। Property of flow is called fluid. Definition क्या होगा, property of flow is called fluid. Simple सा मतलब है, is called fluid, है ना। प्रॉपर्टी होना चाहिए, कैसे प्रॉपर्टी होना चाहिए, डिफॉर्मेबल प्रॉपर्टी होना चाहिए। शेयर फोर्स क्या है, सॉरी फ्लूइड क्या है, एक डिफॉर्मेशन बॉडी है जो आपको फ्लो करता है। फ्लो होता है तो फ्लो, फ्लो कैसे होता है, डिफॉर्मेशन के तरह, यानी आपको जो फ्लो होता है ना शेप सेम शेप में नहीं रहता है, that means deformation body. Simple सा मतलब होता है डिफॉर्मेशन जो एक्चुअल में है। जैसे आपके पास कोई बॉडी है, सॉलिड बॉडी, उसको जैसे फेंकिएगा वैसे ही रहेगा, जिस शेप में पत्थर है जिस शेप में फेंकते हैं उसी शेप में रहता है। लेकिन फ्लूइड क्या होता है, जैसे आप यहाँ से फेंकिएगा ओपन में तो आपका क्या होगा, उसका बॉडी क्या होगा, चेंज हो जाएगा, जो स्ट्रक्चर एक्चुअल में चेंज हो जाता है, that is called deformation body. तो आपके पास पूछेगा कि फ्लूइड क्या होता है, तो सिंपल सा बोलेगा flow of fluid is called, flow of liquid is called, sorry, uh, flow of properties of flow is called fluid. क्या होता है, properties of flow is called fluid. कैसा फ्लो होना चाहिए, deformation under the shear force. कैसा डिफॉर्मेशन होना चाहिए, कैसा फ्लो होना चाहिए, क्या, deformation of body under the shear force is called fluid, है ना। अब यहाँ पे एक पॉइंट आ रहा है कि फ्लो कैसा होना चाहिए ना, फ्लो है ना, फ्लो कैसा होना चाहिए। आपको एक टर्म दिख गया फ्लो। फ्लो एक्चुअल में क्या होता है, फ्लो क्या होता है, आपको कोई भी चीज होता है जो फ्लो हो रहा है, तो कैसा फ्लो होता है, तो कोई भी बॉडी है ना, कोई भी substance, substance change with respect to change time, है ना, सबस्टांस पोजीशन चेंज, है ना, position change with respect to time is called flow. क्या होता है, सबस्टांस जो होता है आपके पास क्या होता है, टाइम के साथ चेंज होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लो होता है, फ्लो कहते हैं, ठीक। तो बोले सर सबस्टांस, यहाँ पे एक टर्म आ गया आपके पास, सबस्टांस क्या होता है, एक टर्म आ गया सबस्टांस। सबस्टांस क्या होता है, किसी भी पोजीशन, कोई भी सबस्टांस क्या होता है, ऑक्यूपाई करता है स्पेस को, यानी स्पेस, स्पेस को खाता है, रखता है, ठीक। तो उसको सबस्टांस बोलते हैं। सबस्टांस में आप तीन टाइप के पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, सॉलिड, उसके बाद लिक्विड, इसके बाद गैस। गैस याद होगा। ये जो होता है हमारे पास क्या होता है, फ्लो होता है, है ना, और ये आपको फ्लो नहीं हो सकता है, नॉन फ्लो होता है, है ना। ये फ्लो नहीं हो सकता है और ये फ्लो हो सकता है। यानी सबस्टांस के बारे में बेसिक हम लोग डिफिनेशन देखेंगे। उसके बाद हम लोग आएँगे डेंसिटी पे। डेंसिटी क्या होता है? मास पर यूनिट वॉल्यूम। उस पर वेट डेंसिटी पे आते हैं, है ना। इस सबको बारी बारी से हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो स्टूडेंट्स हम लोग सिलेबस का डिस्कशन करते हैं, प्रॉपर्टी देखेंगे और रोल ऑफ द मोशन यानी मैकेनिक्स क्या होता है, इफेक्ट ऑफ फोर्स के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, तो इसी को बोलते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स। एक टर्म कहीं कहीं पे यूज किया जाता है हाइड्रोलिक्स। क्या यूज किया जाता है? हाइड्रोलिक्स। फ्लूइड मैकेनिक्स या इसी को बोलते हैं हाइड्रोलिक्स और हाइड्रोलिक्स। ठीक, हाइड्रोलिक्स शब्द एक्चुअल में ग्रीक वर्ड है, है ना। क्या है? ग्रीक वर्ड है। It is a Greek word form from Greek word. Greek word से बना है, किससे? हाइड्रोलिकॉस से, है ना। हाइड्रोलिकॉस, हाइड्रोलिकॉस, हाइड्रोलिकॉस मतलब सिंपल सा इसका मतलब होता है, हाइड्रोलिकॉस का मतलब होता है हाइड्रो, है ना। हाइड्रो मतलब क्या होता है? वाटर, वाटर। यानी एक्चुअल में ये हाइड्रोलिक्स जो बना है किससे? हाइड्रोलिकॉस से। हाइड्रोलिकॉस क्या है? ग्रीक वर्ड है, it is a Greek word, ठीक। और उसका मतलब होता है हाइड्रो, हाइड्रो मतलब क्या होता है? वाटर। सिंपल सा वाटर के बारे में जो स्टडी करते हैं हम लोग को, उसको फ्लूइड मैकेनिक्स बोलते हैं। क्लियर है? यानी जहां भी हम लोग स्टडी करेंगे हाइड्रोलिक्स के या फ्लूइड मैकेनिक्स के, तो वहां ओनली एंड ओनली स्टडी करेंगे फ्लूइड के बारे में, यानी वाटर के बारे में, और वाटर के साथ अन्य जितने भी सोर्स होता है फ्लूइड का वो सब, लेकिन हमारा मेन फोकस रहेगा वाटर के बारे में स्टडी करने के लिए। ठीक, तो स्टूडेंट्स यहां तक आपको क्लियर हो गया कि फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ना क्या है और पढ़ते कैसे हैं, ये तो आपको दिख गया होगा। हम उसके बाद आएंगे काइनेमेटिक्स एंड डायनामिक प्रॉपर्टीज पे। काइनेमेटिक आप जानते हैं जो मूवेबल होता है, डायनामिक जो स्टे होता है, रुका हुआ रहता है, यानी काइनेमेटिक और डायनामिक स्टडी के बारे में पढ़ेंगे, उसे उसी को हम लोग वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशंस देखेंगे। स्ट्रीमलाइन मतलब क्या होता है? जो धारा होता है, जिसको हिंदी में बोलते हैं धारा, स्ट्रीम मतलब होता है धारा, यानी उसके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद कंटिन्यूटी इक्वेशन आप बहुत पढ़े होंगे स्टूडेंट्स, चर्चा किए होंगे कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होता है। कंटिन्यूटी इक्वेशन होता है A one V one equal to A two V two. यहाँ पे कह रहा है कि कोई भी बॉडी, अगर मान लीजिए कोई सेक्शन है हमारे पास और सेक्शन वन मान लेते हैं यहाँ पे, और ये सेक्शन टू है हमारे पास, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो फ्लो होगा, है ना, और यहाँ पे जो फ्लो होगा, ठीक, ये मान लेते हैं we one है और यहाँ पे we to है, और इसका डायमीटर हो जाएगा ए वन मान लेते हैं, इसका डायमीटर ए वन है और इसका एरिया पाइप का, और ये ए टू है। एक्चुअली पाइप कैसा होता है? सर्कुलर होता है। अच्छा, यहाँ पे एक और टर्म आ गया कि सर ये पाइप सर्कुलर है, तो हम लोग जब भी, भी इसकी बात कर रहे हैं कंटिन्यूटी इक्वेशन के, तो क्लोज पाइप के लिए होता है, ठीक, याद रखना है, क्लोज फ्लो के लिए होता है ना।
ठीक। तो ओपन फ्लो के लिए नहीं होता है, ये क्लोज फ्लो यानी पाइप फ्लो की बात करेंगे हम लोग। तो पाइप में जो फ्लो होता है तो उसका डायमीटर अगर चेंज भी रहता है तो इसका आता है कि यहाँ से जितना वाटर का फ्लो होगा उतना ही वाटर के फ्लो यहाँ पे होगा। तो एक मन में विचार करता है sir A one we one से पहले हमको रो वन और रो टू रहता है, चूंकि हमारे पास फ्लूइड सेम है इसलिए rho one equal to rho two हम लोग मान के चलते हैं। तो यहाँ से rho one and rho two cancel हो जाएगा, that means A one V one equal to A two V two. यही हम लोग पढ़ते हैं कंटिन्यूटी इक्वेशन, कंटिन्यूटी इक्वेशन। तो स्टूडेंट्स हम लोग आगे इसकी चर्चा पूरे डिटेल से करने जा रहे हैं कि कहाँ और कैसे हमको पढ़ना है। तो एक्चुअल में आपका जब भी डिफाइन करना हो कंटिन्यूटी इक्वेशन, आप बोलिए rho one A one V one equal to rho two A two V two, ऐसा नहीं कि A one V one equal to A two V two, ये बात आपको ध्यान में रखना है स्टूडेंट्स। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कंटिन्यूटी इक्वेशन, मोमेंटम इक्वेशन देखेंगे, एनर्जी इक्वेशन देखेंगे, ठीक, नेवियर स्टोक्स इक्वेशन देखेंगे, यूलर्स इक्वेशन देखेंगे। यूलर्स इक्वेशन से आता है हमारा बर्नौलीज इक्वेशन। आप देखिएगा application of fluid fluid and flow problems, ठीक, पाइप जितना भी वेयर्स, ये सभी हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक। तो बोले सर बर्नौलीज इक्वेशन क्या होता है? बर्नौलीज इक्वेशन है ना, ये आप पढ़े होंगे Bernoulli's equation P plus V square by two G, P upon rho g plus V square upon two G plus Z is equal to zero. This is called Bernoulli's equation, है ना। आपको ये बात याद होना चाहिए। इसको हम लोग बोलते हैं पोटेंशियल, इसको बोलते हैं, अ, वेलोसिटी, है ना। वेलोसिटी चाहे आपको जो भी आप टर्म जैसे तीन टर्म हमारे पास है, ये तीनों टर्म को हम लोग डिफाइन करते हैं स्टूडेंट्स, और उसके बाद हम लोग आगे करते हैं। तो पूरे डिटेल्स हम लोग स्टडी करेंगे। P upon rho g plus V square upon two G plus Z क्या होता है ना, ये पोटेंशियल होता है, ये काइनेटिक होता है, ये प्रेशर होता है, ठीक। तो ये हम लोग सभी स्टडी करेंगे स्टूडेंट्स। तो कहाँ पे चलेंगे, ठीक, यहाँ पे हम लोग आगे। तो हम लोग अब डायमेंशनल एनालिसिस में चर्चा करेंगे। तो डायमेंशनल में क्या पढ़ेंगे, आप मैक नंबर पढ़े होंगे, याद होगा, रेनॉल्ड्स नंबर पढ़े होंगे, याद होगा, फोरियर इक्वेशन पढ़े होंगे, याद होगा, है ना, यूलर्स इक्वेशन पढ़े होंगे। इस सभी में इक्वेशन का जो रेशियो होता है हम लोग को, ये हम लोग सभी पढ़ेंगे। इसमें किसमें, इसी में मैक नंबर बहुत फेमस नंबर है, आपको क्वेश्चन आता है ना, रेनॉल्ड्स नंबर बहुत फेमस नंबर है, वहां से क्वेश्चन आता है, ठीक। आपको फ्रॉड नंबर्स वहां से क्वेश्चन आता है, बहुत फेमस फार्मूला सब है, और उस फार्मूला से फिक्स है, डायमेंशनल एनालिसिस है, ऐसा कोई भी कंपटीशन नहीं है जो वहां से क्वेश्चन नहीं आता होगा। तो इसकी हम लोग स्टडी करेंगे स्टूडेंट्स, ठीक, इस बात को ध्यान रखना। लेमिनार फ्लो क्या होता है, टर्बुलेंट फ्लो क्या होता है। Laminar and turbulent open flow के लिए होता है, क्लोज फ्लो के लिए है, तो दोनों का वैल्यू अलग-अलग है। तो ये मत सोचिएगा कि सर लेमिनार और टर्बुलेंट सिंगल क्लोज फ्लो के लिए ही होता है। लेमिनार और टर्बुलेंट ओपन फ्लो के लिए भी होता है और क्लोज फ्लो के लिए होता है। तो दोनों फ्लो में हम लोग लेमिनार एंड टर्बुलेंट दोनों को डिस्कस करेंगे। उसके बाद बाउंड्री लेयर की बात करेंगे, तो ये सभी पॉइंट को हम लोग पॉइंट आउट करेंगे, ठीक। तो स्टूडेंट्स हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, कितना सिलेबस है देखते हैं। ओपन चैनल फ्लो, यहाँ पे वो अभी जस्ट चर्चा किए हैं कि हमारा जो पाइप फ्लो होता है उसको हम लोग ओपन चैनल फ्लो बोलते हैं। पाइप फ्लो क्या होता है? ओपन चैनल फ्लो होता है। लेकिन यहीं पे आप जब कैनाल देखते हैं, है ना, चैनल देखते हैं, तो उसमें क्या होता है आपके पास ओपन फ्लो होता है। सॉरी, पाइप फ्लो जो होता है क्लोज फ्लो होता है। देखिए थोड़ा स्पीड में कुछ और बोला गया है ना, पाइप फ्लो जो होता है क्लोज फ्लो होता है। लेकिन आप जो कैनाल देखते हैं, है ना, जैसे नहर से पानी जा रहा है, नदी से पानी निकल रहा है, ये सब क्या है, ओपन फ्लो होता है हमारा। तो लमिनार और टर्बुलेंट दोनों के डिस्कशन करेंगे हम लोग ओपन फ्लो में एंड क्लोज फ्लो में। तो हम दोनों पढ़ेंगे, open flow and close flow दोनों। उसके बाद हाइड्रोलिक्स मशीन आता है। हाइड्रोलिक्स मशीन में स्टूडेंट्स क्या होता है, टर्बाइन पढ़ते हैं, है ना, पंप पढ़ते हैं। तो सर टर्बाइन क्या होता है, टर्बाइन और पंप क्या होता है? पंप क्या करता है आपको, जैसे घर में आप पंप लगाते हैं तो क्या करता है, आपके पानी को ऊपर ले जाता है और सिंटेक्स में जमा करता है। हाँ, जैसे आप कोई से स्टोरेज बनाया रहता है वहां से क्या करते हैं, पानी हमको फ्लो होता है। और टर्बाइंस क्या होता है, टर्बाइंस जो होता है हाइड्रोलिक मतलब एनर्जी को हमको मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दे, उसको हम लोग टर्बाइंस बोलते हैं। सिंपल सा बेसिक डिफिनेशन है। तो बोले सर पॉइंट को अलग अलग होगा, मैकेनिकल इफिशियंसी इसका क्या होगा, उसका कौन कौन सा फंक्शन होता है, कैसे क्या पैरामीटर्स होता है, कैसे कैसे हम लोग उसको डिस्कशन करेंगे, तो हम लोग आगे देखेंगे। तो हाइड्रोलिक्स मशीन में क्या होता है, हाइड्रोलिक, हाइड्रो मतलब वाटर की बात कर रहे थे, हाइड्रोलिक एनर्जी को अगर हम लोग मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं तो उसको टर्बाइंस बोलते हैं। और जस्ट इसके उल्टा होता है, अगर मैकेनिकल एनर्जी को अगर हम लोग हाइड्रोलिक एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं तो उसको पंप बोलते हैं। सिंपल सा हाइड्रोलिक्स यानी आप देखो डैम पे टरबाइन लगा रहता है, टरबाइन देखो ना, हम आपको यहाँ पिक्चर भी दिखाएंगे। टरबाइन क्या होता है, फैन लगा रहता है, उस फैन पे क्या होता है, पानी गिरता है, तो क्या होता है, मूव करता है। अब मूव करने के बाद क्या वहाँ हमारे पास क्या होता है, एनर्जी में कन्वर्ट होता है, तो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है। फिर मैकेनिकल एनर्जी को हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं मोटर के थ्रू, और फिर वहां से हम लोग बिजली मिलता है। तो आप सोचे होंगे कि दुनिया में अभी सबसे ज्यादा पा, पा, पावर प्लांट क्या होता है बिजली उत्पादन के लिए, हाइड्रो पावर प्लांट होता है। यानी हमको क्या मिलता है, नदी में हम लोग डैम बनाते हैं, कहीं पहाड़ी क्षेत्र में डैम बनाते हैं, वहाँ पानी स्टोर करते हैं, वहाँ से हम लोग बिजली उत्पादन की कोशिश करते हैं। तो बिजली उत्पादन कैसे होता है, पहले हाइड्रोलिक एनर्जी को हम लोग कन्वर्ट करते हैं मैकेनिकल एनर्जी में, मैकेनिकल को हम लोग मोटर के थ्रू कन्वर्ट करते हैं किस में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, is called turbines. Basic सा डिफिनेशन है। उसके बाद हम लोग चलते हैं किस पे, पंप पे। हम क्या करते हैं, सिंपल पंप को क्या बोलते हैं, मोटर के थ्रू हम लोग मैकेनिकल एनर्जी को क्या करते हैं, हाइड्रोलिक एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, यानी पानी को हम लोग ऊपर पहुंचा देते हैं, उसको हम लोग पंप बोलते हैं। तो ये एक्चुअल में बेसिक साइज डिफिनेशन है स्टूडेंट्स। अगर आप हमारे साथ जुड़िएगा तो मजा आए आपको, डेफिनेटली आपको मजा आएगा। क्वेश्चन एक भी तो नहीं छोड़ने देंगे, चाहे जो हो जाए, जैसे भी आपको पढ़िए, आपको पूरा एक लाइन बाय लाइन पढ़ाएंगे। जितना भी सिलेबस आपको चले दस दिन पंद्रह दिन, आपको कोशिश रहेगा कि हमको पंद्रह बीस दिन में खत्म कर दें, ठीक। तो आपको पूरे सिलेबस लाइन बाय लाइन खत्म हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना स्टूडेंट्स। कंपटीशन का क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर पूरा आपको मिलेगा, एक एक लाइन मिलेगा, कभी भी आपको हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, ठीक। तो पूरे क्वेश्चन को हम लोग डिस्कशन करते हैं। तो आज का डिस्कशन स्टूडेंट्स यहीं रहते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, जिस पे आप हमारा वीडियो देख रहे हैं उस चैनल से आप कमेंट करके भी देख सकते हैं, वहाँ हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए और वहाँ से हमसे जुड़ सकते हैं। हमारे जितने भी टीचर्स हैं, जितने भी फैकल्टी है, सब एक, एक से एक बढ़ के हैं। आप सभी का एक्सपीरियंस आप देखिएगा, बेहतर से बेहतर है, ठीक, चाहे वो जितने भी सर आपको पढ़ा रहे होंगे, ठीक, Technical में और नॉन Technical में, तो आप जरूर जुड़िएगा स्टूडेंट्स। आपको हर बात का, हर पॉइंट को आउट किया जाएगा। कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आप हमसे व्हाट्सएप से जुड़ सकते हैं, आप वहाँ से डिस्कशन कर सकते हैं। आप पूरे नोट्स को लिखिए, साथ में पढ़िए, मजा आएगा, डेफिनेटली मजा आएगा students. Thank you so much. आप जुड़िए और बेशक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए वीडियो को, लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जो भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, आपको मिलते रहेगा। चलिए, thank you so much, bye, tata.